मंच पर उपस्थित परम आदरणीय स्वामी अवधेशानंद गिरी जी, परम आदरणीय डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी जी, श्री अरुण माहेश्वरी जी, श्री अनंत विजय जी, सभागार में उपस्थित मेरे प्रिय और विचारक ऐसे भाइयों बहनों, I really feel overwhelmed. कभी सोचा नहीं था ऐसा पुस्तक विमोचन कार्यक्रम मेरे लेखों का होगा। सारे घटनाक्रम देखता हूँ तो एक डिवाइन डिजाइन देखती है। स्वामी जी के दर्शन करने की अभिलाषा कब से मन में थी, योग नहीं आ रहा था। आज इस कार्यक्रम के निमित्त दर्शन आशीर्वाद दोनों प्राप्त हो रहे, मैं सौभाग्यशाली हूँ। डॉक्टर जोशी भारतीय प्रज्ञा के मूर्धन्य प्रवक्ता है। उनका जागरे नचिकेता जाग यह लेख मेरे आज भी स्मरण में है। प्रज्ञा प्रवाह इस वैचारिक आंदोलन के पुरोधा रहे, मेरे पिताजी के सहकारी रहे हैं। हमारा पर्सनल मिलना बहुत कम हुआ है, परंतु इतने ज्येष्ठ चिंतक, कार्यकर्ता, नेता होने के बाद भी मेरे लेखों को पढ़कर उसके बारे में फ़ोन करके अनेक बार उन्होंने लेखों के बारे में अपनी प्रतिक्रिया संतोष व्यक्त किया है, जो उनके मन का बड़प्पन है। ऐसे एक ज्येष्ठ व्यक्ति यहाँ पर इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि के नाते आए हैं, इसका मुझे बहुत संतोष है। यह लेख एक पुस्तक रूप में प्रकाशित होना, इसके पीछे नमिता जी गोखले का ही मुख्य संकल्पना है, उनका ही परसुएशन है। नमिता जी का परिचय कराने का श्रेय प्रज्ञा को जाता है। प्रज्ञा मुझे पहली बार जेएलएफ में निमंत्रण, उन्होंने वहाँ बात करके भूमिका बनाकर एक संभव न होने वाली बात संभव हुई, इसलिए प्रज्ञा का भी यहाँ रहना खास महत्व का है। नमिता जी का भी इसलिए यहाँ पर संदेश बुलाया गया, वे स्वयं आने वाली थी। यानी अनेक प्रकाशकों से नमिता जी ने बात की, वाणी प्रकाशन की भी खोज उन्हीं की है और आज पुस्तक का लोकार्पण हो रहा है। Thank you Namita ji. वैसे मेरे लेख थोड़े लंबे होते क्योंकि मैं लेखक नहीं हूँ और प्रिंट मीडिया में 1200-1300 वर्ड में ही लेख लिखने होते, मेरे थोड़े 2000 के होते हैं, तो बड़ी कठिनाई होती थी। परंतु अद्वैता कलाकरण संडे गार्डियन से परिचय हुआ और मेरे लेख 2000-2200 शब्दों के भी पूरे के पूरे वे छापते थे, इसलिए तो एम डी नलपत जी का भी इसमें मुझ में से लेखक बनाने में उनका भी योगदान है, इसलिए उनका भी मैं धन्यवाद देता हूँ।
जैसा पहले कहा कि मैं लेखक नहीं हूं, तो मुझे लेखक किसने बनाया? एक घटना ने बनाया। इस पुस्तक में 34 आर्टिकल्स है, उसमें से 29 आर्टिकल्स 2018, 19, 20, 21 के हैं। 9 2018 के केवल 7 महीने में लिखे हुए हैं। उसके पहले केवल 2 आर्टिकल्स है जो ऑन डिमांड लिखे गए थे 2010 में, 2016 में। क्या हुआ तो जून 2018 में नागपुर के Sangh शिक्षा वर्ग के समापन में पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर Pranab Mukherjee को आमंत्रित किया था। वे आने वाले थे। वे RSS ज्वाइन करने वाले नहीं थे, वे Sangh के कैडर को एड्रेस करने वाले थे। एक चिंतक है, बहुत लंबा उनका सामाजिक राजकीय जीवन रहा है। ऐसे व्यक्ति अपने विचार व्यक्त करने वाले थे, लेकिन इनका इतना विरोध हुआ, मेरे समझ में नहीं आ रहा था कि क्यों विरोध हो रहा है। वे Sangh ज्वाइन नहीं करने वाले थे। वास्तव में उनको बारे में अच्छा सोचने वाले लोगों को आनंद होना चाहिए, हमारे आदमी को वहां बुलाया है, खरी खरी सुनाएगा। इसके बदले अनावश्यक इतना विरोध। तो this incident triggered me, prompted me to write an article. That was the first article. वो जो 29 आर्टिकल्स है उसमें से पहला आर्टिकल वो है जो मैंने स्वयं होकर लिखा है। अर्थात उनका इतना विरोध होने के तीन फायदे भी हुए। इनका इतना विरोध होने के बावजूद डॉक्टर मुखर्जी आए, प्रणब दा आए। क्योंकि इतना विरोध था तो मुझे लगा शायद कैंसिल कर सकते हैं। उन्होंने कहा इसका उत्तर मैं नागपुर जाकर दूंगा। तब लगा अब तो आने वाली पक्का। इस कारण ये जो लिबरल कहने वाले जमात की जो नॉन लिबरल एटीट्यूड है वो एक्सपोज हुआ सारे Bharat के लोगों के सामने। दूसरा फायदा हुआ भाई, तो ये वैसे एनुअल प्रोग्राम होता है Sangh का, और किसी बाहर के ऐसे सज्जन व्यक्ति, अच्छे व्यक्ति को बुलाते हैं। जैसे अभी विजयादशमी में शंकर महादेवन जी आए थे, ये Sangh की परंपरा है। लेकिन इतना विरोध होने के कारण सारा मीडिया वहां था और सभी लोगों ने लाइव दिखाया, तो देश दुनिया के करोड़ों लोग उसको प्रत्यक्ष देख सके, ये फायदा ही हुआ है।
और Sangh की वेबसाइट पर ज्वाइन RSS नाम का प्रावधान है, जिनको Sangh से जुड़ने की इच्छा है, किसको मिलना, किससे बात करना पता नहीं है, they send their request on the website in the name of join RSS. ये प्रोग्राम 7 जून 2018 को था। 1 से 6 जून तक रोज डेली एवरेज 378 रिक्वेस्ट आती थी, लेकिन 7 जून को नंबर ऑफ रिक्वेस्ट वाज 1779 एक दिन में। ये भी फायदा हुआ। तो विरोध करने का भी फायदा होता है, इसलिए उनका भी मैं धन्यवाद करता हूँ। वैसे Sangh को बाहर से समझना थोड़ा कठिन है कि Sangh जैसा कार्य संगठन दुनिया में कहीं नहीं है, लेकिन Sangh के नज़दीक आकर Sangh में प्रवेश करने के बाद Sangh को समझना वास्तव में बहुत आसान है। तो कैसे Sangh के बारे में धारणा गलत थी, प्रत्यक्ष मिलने के बाद कैसे बदल हुआ, ऐसे अनेक घटनाओं का उल्लेख यहाँ यहाँ पर इस पुस्तक में किया गया है। इस पुस्तक का शीर्षक ही बताता है, वी यानी Bharat को दुनिया को देखने की Bharat की दृष्टि बाकी दुनिया से अलग है। हम तो दुनिया को एक ही मानते हैं, जोड़ा मानते हैं, हम दो भाग नहीं करते हैं। रमन महर्षि जी को पूछा गया, how should we treat others, उन्होंने कहा देर आर नो अदर्स. यह Bharat का दृष्टिकोण है। इसलिए Otherisation यह Bharat का विचार नहीं है। Bharat तो Vasudhaiv Kutumbakam को मानने वाला है, लेकिन जिनका विचार भौतिकता पर आधारित है, जिनका मूल सेमेटिक चिंतन से आया हुआ है, उनकी दुनिया को देखने की दृष्टि अलग है। वो दुनिया को कैसे देखते हैं और Bharat कैसे देखता है, इसमें अंतर है। अब Bharat ऐसा क्यों सोचता है, इसका जो Bharat का यूनिकनेस है, जो सदियों से लोग यहाँ पर जी रहे हैं, बाकी दुनिया अनुभव कर रही है, वह Bharat की जीवन दृष्टि जिसका आधार आध्यात्मिक है, स्पिरिचुअलिटी बेस्ड है, इसलिए वो holistic है, इसलिए वो इंटीग्रल है। It's is the entire creation connected, इसलिए Vasudhaiv Kutumbakam है। इसलिए ये सेमेटिक मूल के विचार से प्रभावित होकर जो Otherisation की बात सोचते हैं, उनका वास्तव में विचार भारतीय नहीं है। इसलिए प्रणव दा को जिस कारण से विरोध किया गया वह भी भारतीय वृत्ति नहीं है। Bharat में तो अनेक लोगों को साथ बिठाकर चर्चा होती है, वादे वादे जायते तत्वबोध, ऐसा यहाँ कहा है। तो इनका जो जो वर्ल्ड व्यू वो फ्रैगमेंटेड है, इसलिए उनकी दृष्टि अलग है।
धीरे धीरे हम और बाकी यहाँ से शुरुआत होती है, फिर धीरे धीरे हम या बाकी, वी और अदर, आइदर वी और अदर, यहाँ तक बात आती है आगे। और फिर हम ही और कोई नहीं, ये बात भी आती है। मैं ही, नो अदर, यहाँ से फैनेटिज्म शुरू होता है। तो प्रणव दा को विरोध करने वाले लोग इस फैनेटिज्म के कारण नहीं बुला सकते आप। अब ये इतना श्रेष्ठ ज्येष्ठ व्यक्ति कहाँ जाना स्वयं तय कर सकता है कि नहीं? तो Sangh को समझना है तो सही में Bharat को समझना आवश्यक है। तो Bharat के जो विशेषता है, Bharat की चिंतन की, तीन चार बातें केवल मैं कहूँगा, बाकी काफ़ी ज्येष्ठ विद्वान लोगों को हमको सुनना है। तो ईशावास्य उपनिषद का पांचवा जो श्लोक है वो परस्पर विरोधी बातें भी एक साथ रह सकती है, इस बात को मान्यता देता है। आत्म तत्व कैसा उसका वर्णन करते हैं, तदेजति तन्नेजति, वो हिलता है वो नहीं हिलता है। तद दूरे तदुअंतिके, वह दूर है एकदम पास में भी है। तदंतरस्य सर्वस्य तदु सर्वस्यास्य बाह्यतः, वह सबके भीतर है सबके बाहर भी है, दोनों एक साथ सही है। ये जिसने जान लिया वो Bharat को समझ सकता है आसानी से और Sangh को भी समझ सकता है। दूसरे Bharat की विशेषता ऐसी है, जो मेरी समझ ऐसी है कि भौतिक समृद्धि, भौतिक जीवन सुखपूर्वक पार होने के लिए जो भी ज्ञान हम प्राप्त करते हैं, मैंने केमिस्ट्री पीएचडी किया, कोई आर्किटेक्ट है, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कोई डॉक्टर है, तो इन सबको उपनिषद ने अविद्या कहा है, pertaining to to the worldly affairs. और जो अध्यात्म विद्या है, जो मोक्ष का मार्ग दिखाती है, वह विद्या है। इसलिए ईशावास्य उपनिषद का एक श्लोक है, अंधम तमः प्रविशन्ति ये अविद्याम उपासते। Bharat ने माना है किसी एक को लेना यह सही नहीं है। जो केवल अविद्या की उपासना करते वे अंधकार में प्रवेश करते, ऐसा कहा है। आगे की पंक्ति है, ततो भूय इवते तमो य उम विद्यायाम रताः। जो केवल विद्या की साधना करते हैं वह और, और गहरे अंधकार में जाते, ऐसा कहा है। और ग्यारहवां श्लोक है, विद्याम च अविद्याम च यस्तद उभयम वेदः अविद्या मृत्युम तीर्थवा विद्या अमृतम अश्नुते। विद्या अविद्या दोनों को जिसने एक साथ जान लिया है तो अविद्या के आधार पर भौतिक जगत को सुखपूर्वक पार करेंगे और विद्या के आधार पर अमरत्व की प्राप्ति करेंगे। इसलिए Bharat को लोग व्यापार करने के लिए दुनिया भर में गए हैं। उन्होंने कॉलोनी स्थापित नहीं की, लूटा नहीं, कन्वर्ट नहीं किया, वहां लोगों को गुलाम बनाकर बेचा नहीं, जो अरबों ने किया, यूरोपियन ने किया। यह Bharat की दृष्टि है। भौतिक समृद्धि को नकारा नहीं है, केवल भौतिकता नहीं, ये बात कही है। इसलिए हमारे यहाँ भौतिक समृद्धि को अभ्युदय कहा है और मोक्ष को निश्रेयस कहा है। धर्म की एक व्याख्या है, यतो अभ्युदय निश्रेयस सिद्धि सधर्म। और एक महत्व की बात है जो Bharat की विशेषता है, रविन्द्रनाथ ठाकुर ने कहा वेलफेयर स्टेट ये भारतीय परंपरा कभी नहीं थी। Judiciary, foreign affairs, defence, security, ये विषय केवल राज्य राजा के पास होते थे। बाकी विद्या, स्वास्थ्य, व्यापार, उद्योग, मंदिर, मेला, यात्रा, इन सबके समाज की अपनी व्यवस्था थी। इसके लिए राजकीय कोष से धन नहीं आता था, इसके लिए समाज व्यवस्था करता था। टैगोर ने कहा, रविन्द्रनाथ ठाकुर ने, कि जो समाज राज्य पर कम से कम अवलंबित है वह स्वदेशी समाज है। एक पोल पर खड़ा तंबू है, खंबा टूटता है, तंबू धराशायी होता है, परंतु चार पांच खंभों पर खड़ा तंबू है, एक खंबा टूटता है तो तंबू का आकार बिगड़ेगा, लेकिन वो जमीन पर नहीं आएगा, तंबू खड़ा ही रहेगा और टूटे खंबे को फिर से खड़ा करने की सुविधा रहेगी। यह Bharat की व्यवस्था थी। Bharat का राष्ट्र मतलब समाज है, जो पश्चिम का नेशन स्टेट है वो अलग है। यहाँ राष्ट्र हमेशा स्वावलंबी रहा है, कभी राज्याधारित नहीं रहा है, क्योंकि वो स्वदेशी समाज है। इसलिए राजा यहाँ पर पराजित हुए, यहाँ पर परकीयों का राज्य आया, राष्ट्र हमेशा हमेशा अपराजित रहा है। इसलिए एक लंबा कंटिन्यूम हमको देखने को मिलता है। एक और बात कहकर मेरी बात मैं पूर्ण करूंगा, वह यानी उपासना धर्म। उपासना को रिलीजन कहूंगा मैं, धर्म को अंग्रेजी में धर्म ही कहते हैं, क्योंकि धर्म नाम की अवधारणा नहीं है। वहां पर इंग्लैंड में घी की, की अवधारणा नहीं है, आरती, प्रसाद, इन सब के लिए तो इंग्लिश में वही शब्द प्रयोग करने पड़ेंगे, आप अंग्रेजी ट्रांसलेशन नहीं कर सकते। धर्म का ऐसा ही है। तो उपासना मेरे अंदर के देवत्व को प्रकट करने के लिए भक्ति योग, कर्मयोग, ज्ञान योग, राजयोग, इनमें से किसी एक का, दो का, अनेक, ये सभी का उपयोग करते हुए अपने नैसर्गिक प्रकृति का नियमन करते हुए मोक्ष की तरफ आगे बढ़ना, यह उपासना है। और प्रत्येक व्यक्ति का यह उपासना का मार्ग, it can be varied composition of all this four four मार्ग। एक ही करना ऐसा कभी नहीं कहा है। और धर्म वह है कि मैं छोटा करो और आंखें खोलो तो हम का दायरा बड़ा होता है, और जो हमारे नहीं वे भी हमको अपने लगने लगते हैं, उनके लिए करने का मन सहज होता है। वो करना, समाज को देना, एक्चुअली समाज को लौटाना, यह धर्म है। अभी हम सब लोगों ने कोरोना पैंडेमिक को देखा, अनुभव किया है। ये दुनिया भर में था, Bharat के सिवाय सभी देशों में it was only the state machinery that was active in serving, saving people. Bharat में राज्य कर्मचारियों ने, सरकारी कर्मचारियों ने खूब जी जान से काम किया है, लेकिन लाखों की संख्या में लोग बाहर निकले हैं। और भूकंप या बाढ़ के बाद जाकर सेवा करना यह अलग है। एक हाईली इन्फेक्शस बीमारी है, हाईली फैटल है, मृत्यु हो सकती है, यह जानते हुए भी लाखों लोग बाहर निकले। ऐसा केवल Bharat में हुआ है। यह धर्म है, स्पिरिचुअलिटी से दे गॉट कनेक्टेड। मेरा अपना है, मुझे करना है। ऐसे खूब उदाहरण है, समय कम है, लेकिन यह Bharat की विशेषता है। तो समाज को लौटाना धर्म कहा है। इस आधार पर एक सामाजिक पूंजी तैयार होती है। इस पूंजी के आधार पर हर व्यक्ति संपन्न समृद्ध बनता है। इसलिए विवेकानंद केंद्र की प्रार्थना में एक श्लोक है, जीवने यावत आदानम स्यात् प्रदानम ततोधिकम। जीवन में जितना हम ग्रहण करते उससे अधिक हम वापिस कर सके समाज को, यह हमारी प्रार्थना है, भगवान आप पूर्ण करो। और Bharat स्वतंत्रता के बाद Bharat के निर्माताओं के मन में यह धर्म की कल्पना स्पष्ट होगी, ऐसा मुझे इसलिए लगता है। लोकसभा में लिखा है धर्म चक्र प्रवर्तनाय, राज्यसभा में लिखा है सत्यम वद धर्मम चर। सुप्रीम कोर्ट का ध्येय वाक्य है यतो धर्मस्ततो जयः। और हमारे राष्ट्रध्वज पर जो चक्र है धर्म चक्र है। Every small act of giving back to society gives a push to the wheel of dharma and it moves. चक्र घूमने के लिए होता है, यह चक्र ऐसे घूमेगा, यह कल्पना है। और इसलिए यह चारों बातें जो है ये Bharat की विशेषता है। इनको समझेंगे तो Bharat को अधिक हम आसानी से समझ सकेंगे, अपने जीवन में उसका हम पालन कर सकेंगे।
परंतु इस भारतीय आध्यात्मिक विचार से जिनका संबंध नहीं आया है या रहा है या रखा नहीं है, वे बाहर के सेमेटिक मूल के विचारों से ज़्यादा प्रभावित है। तो धीरे धीरे उनका we and others, we और अदर्स, यही इसको फॉलो करने वाले स्वर्ग में जाएंगे, बाकी नरक में ही जाएंगे। ये विचार Bharat में कभी नहीं था। और धीरे धीरे तो फिर मी ओनली नो अदर्स, यहाँ तक बातें आई। यहाँ से फैनेटिज्म शुरू होता है। और Bharat में जो नॉन लिबरल, नॉन ओपन और इंटॉलरेंट लोग हैं, उनका विचार और आचरण वास्तव में भारतीय नहीं है। उन्हें Bharat को समझना होगा, भारतीय बनना होगा। रविन्द्रनाथ ठाकुर ने अपने स्वदेशी समाज में यह एक अच्छी बात कही है। दो बातें कोट करूंगा मैं। एक, उन्होंने कहा, अनेकता में एकता देखना और विविधता में ऐक्य प्रस्थापित करना, यही Bharat का अंतर्निहित धर्म है। Bharat विविधता को भेद नहीं मानता, पराये को दुश्मन नहीं समझता। इसलिए नए मानव समूह के संघात से हम भयभीत नहीं होंगे। उनकी विशेषताओं को पहचान कर उनको प्रिजर्व करते हुए विदाउट डिस्ट्रॉइंग देम, एक, एक विशाल व्यवस्था में उनको साथ लेने की विलक्षण क्षमता Bharat रखता है। आगे वो कहते हैं कि इसलिए Bharat में हिंदू, मुसलमान, बुद्ध, ईसाई परस्पर लड़ते हुए देखेंगे, पर वे परस्पर लड़कर मर नहीं जाएंगे। वे एक सामंजस्य स्थापित करेंगे। यह सामंजस्य अहिंदू नहीं होगा, वह होगा विशेष भाव से हिंदू। ये जो Bharat की सारी पहचान है, इसका नाम हिंदुत्व है। और टैगोर ने कहा है, रविन्द्रनाथ ठाकुर ने, कि हमें सबसे पहले हम जो है वह बनना पड़ेगा, कॉन्शियसली, कंप्लीटली, एक्टिवली, यह बनना आवश्यक है। तो Bharat के भारतीयों को भारतीय बनने के लिए इस Bharat की आत्मा की पहचान होना, समझना, अपने जीवन में लाने का प्रयत्न करना आवश्यक है। एक एरिक फ्रॉम नाम के लेखक की पुस्तक है, to have and to be. एक सुंदर कल्पना उन्होंने रखी है कि एक युवती 22 साल की आयु होती है, शादी होती है, माँ बनती है, एक बालक को जन्म देती है। She is a mother, nobody can deny. लेकिन वो कहते हैं माँ बनना एक बहुत लंबी साधना होती है, इसकी शुरू हुई है, उसको माँ बनना है। She is a mother and she has to be a mother.
उसी तरह हम भारतीय हैं, ऐसे भारतीय बनने की प्रक्रिया अपनी जितनी रहेगी उसमें Bharat का जो शाश्वत विचार जो है, यह विचार अपने व्यक्तिगत, पारिवारिक, सामाजिक, व्यावसायिक जीवन में सहज प्रस्फुटित होगा। तो Bharat अपनी सांस्कृतिक आध्यात्मिक पहचान लेकर एक ऊंचाई का जो जीवन Bharat का रहा, ऐसा Bharat का जीवन सारी दुनिया देख सके कि दुनिया वास्तव में ऐसे Bharat को जानती है, ऐसे Bharat को चाहती है, लेकिन Bharat इस Bharat को पहचानने से नकार कर रहा है। और नकारने वाले लोग अपने आप को बड़े इंटेलेक्चुअल, लिबरल ऐसे ऐसे कहने लगते हैं। इसलिए यह एक बड़ा एक चर्निंग आवश्यक है। और Bharat की इस आध्यात्मिक पहचान लेकर हमारा मजहब, रिलीजन कोई भी हो, Bharat में जन्मा हुआ सब इस, इस वैचारिक इस चिंतन का वारिस है। इसलिए इसको अपना मानकर यह करने का प्रयास हम करेंगे तो मुझे लगता है इस पुस्तक में इसके बारे में काफ़ी बातें भी है। तो ये लेखों का संग्रह समय समय पर जैसे प्रश्न समाज में आते गए, एक अंदर से प्रेरणा जगी और मैं लिखता गया। बाकी लोग उसको थोड़ा ठीक ठाक भी करते रहे, सारा मेरा ही ऐसा नहीं है। और आज यह पुस्तक के रूप में प्रकाशित हो रहा है, इसका प्रकाशन होने जा रहा है, तो इसके लिए मैं बहुत आनंद की भावना व्यक्त करता हूँ और आगे की कार्रवाई करने के लिए आनंद जी को यहाँ बुलाता हूँ।
मोहताज।